हेलो जगुआर्स, क्या हाल चाल, सब बढ़िया। Welcome back to your channel Gravity Circle मेरे प्यारे बच्चों, वेलकम बैक। और पिछले लेक्चर में हम लोगों ने solutions नाम का चैप्टर का सेकेंड लेक्चर देखा था और उस सेकेंड लेक्चर में आप लोगों को मैंने पढ़ाया था molality, molarity, normality and mole fraction, यानी पास्ट टू वीडियोस में हम लोगों ने इतनी बातें कर ली थी। अब गाइस कुछ दो तीन छोटी छोटी बातें बची हैं जो हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे, but that is of not much use, कोई ज्यादा यूज नहीं है। हाँ, चलते फिरते यूज में देख लेंगे कि हाँ ठीक है, ऐसा होता है वैसा होता है, बाकी कोई इतना ज्यादा खास इंपॉर्टेंस उस पॉइंट्स की है नहीं। तो दैट इज जो अगला टॉपिक हम लोग यहां पर स्टार्ट करने वाले हैं, that is your mass by mass percentage. Mass by mass percentage, which is also called as M by M, M by M percentage. ये हम लोगों को देखना है। देखो जैसा मैंने आपसे कहा कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है इस चीज का एंड कोई इतना ज्यादा खास यूटिलिटी नहीं है, पर फिर भी पढ़ लेते हैं क्योंकि कई जगह पर हमको परसेंटेज को ग्राम्स में कन्वर्ट करने की जरूरत पड़ती है, तो वो मैं यहाँ आपको सिखा देता हूँ, ठीक है। एम बाय एम परसेंटेज। तो गाइस इसका फॉर्मूला होता है, या इसको कैसे डिफाइन करेंगे, it is the mass और amount, it is the mass और amount of solute present in total mass of solution, present in total mass of solution. ध्यान से मेरी बात समझिएगा इसका क्या मतलब है। देखो कैसे, तो अगर आप लोगों को मास परसेंटेज निकालना है, अगर आप लोगों को मास परसेंटेज निकालना है आपके सॉल्यूट का, तो सॉल्यूट का मास परसेंटेज निकलेगा, हम लिखेंगे इट इज द मास और वी कैन से अमाउंट, भाई दोनों चीजें ग्राम्स में होती हैं, तो इट इज द मास और amount of solute divided by the total mass या amount, so divided by total mass या अमाउंट ऑफ सॉल्यूशन, आपके सॉल्यूशन का टोटल अमाउंट कितना है वो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो इस तरीके से आप लोगों को सॉल्यूट का मास परसेंटेज मिल जाएगा। अब अगर आप लोगों को मास परसेंटेज निकालना है सॉल्वेंट का, इतना मिलने के बाद अगर आप लोगों को सॉल्वेंट का मास परसेंटेज निकालना है तो आप हंड्रेड में से, आप हंड्रेड में से मास परसेंटेज ऑफ सॉल्वेंट निकाल लीजिए, तो आपको mass percentage of, sorry, mass percentage of solute निकाल लीजिए, तो आपको इसकी वैल्यू मिल जाएगी। क्लियर? कोई ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है, हल्का फुल्का टॉपिक है, नोट करो।
क्वेश्चन कर लेते हैं या इसका क्या मतलब है समझ लेते हैं। चलो इसका हम लोग एक मतलब समझ लेते हैं। जैसे मान लो कल से आपको एक स्टेटमेंट दे दिया जाए, क्वेश्चन दे दिया जाए आपको, क्वेश्चन में एक स्टेटमेंट दे दिया जाए दैट हमारे पास में 10% बाय मास NaCl का एक्वस सॉल्यूशन है। अब इस बात से आप क्या निकालोगे, मतलब इस बात का आप क्या मतलब निकालोगे? आप बोलोगे कि एक्वस सॉल्यूशन मतलब डेफिनेटली वाटर हमारा यहां पर सॉल्वेंट है, NaCl हमारा सॉल्यूट है। अब ये 10% बाय मास NaCl का सॉल्यूशन है, देयरफॉर यहां पर सॉल्यूशन में NaCl 10% है, तो डेफिनेटली आपका जो वाटर रहा होगा वो वाटर आपका 90% रहा होगा, तभी आपका जो सॉल्यूशन बना है वो सॉल्यूशन 100% रहा होगा। तो क्या मैं ऐसा बोल लूं, क्या मैं इसे ऐसा मान लूं कि भाई मेरा सॉल्यूशन 100 ग्राम रहा होगा? कन्वर्जन आसान हो जाएगा। आप चाहो तो 10 ग्राम भी मान सकते हो, आप चाहो तो 1000 ग्राम भी मान सकते हो, लेकिन 100% को मैं 100 ग्राम मानूंगा तो मेरे लिए ज्यादा आसानी हो जाएगी। सो देयरफॉर 90 ग्राम मेरे लिए सॉल्वेंट हो जाएगा और 10 ग्राम मेरे लिए सॉल्वेंट हो जाएगा। तो अगर मैं इस वैल्यू को ध्यान में रखूं और इससे मैं मास परसेंटेज निकालने की कोशिश करूं तो गाइज यहां पर NaCl का मास परसेंटेज कितना हो जाएगा, सॉल्यूट का, अब बोर्ड को ज्यादा हिल रहा है, हाँ, तो हमारे सॉल्यूट का मास इज 10 ग्राम, ये देखो total mass of solution is 100 gram multiply by 100 gram, gram cancel, 100 100 cancel, आ गया 10%। तो इस तरीके से हम लोग मास परसेंटेज का इस्तेमाल करने वाले हैं इन फ्यूचर रेफरेंसेस। तो मेरे प्यारे बच्चों मास परसेंटेज एक बहुत अच्छा और एक इजी टॉपिक है, इस पर न्यूमेरिकल कर लेते हैं जो हमारे एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ठीक है। तो क्वेश्चन चलो देख लेते हैं, इसका क्वेश्चन क्या है, calculate the mass percentage, calculate the mass percentage of, calculate the mass percentage of benzene and carbon tetrachloride if 22 gram of benzene, mass percentage of benzene and carbon tetrachloride when 22 grams of benzene, benzene is C6H6, ठीक है, is dissolved in, is dissolved in 122 grams of CCl4 यानी कार्बन टेट्राक्लोराइड। इस तरीके के क्वेश्चंस भी आप लोग कर सकते हो। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, चलिए भाई इसका सोल्यूशन तो बहुत ही आसान है।
हम लोग पहले मास परसेंटेज निकाल लेते हैं बेंजीन का। हम लोग सबसे पहले मास परसेंटेज निकाल लेते हैं बेंजीन का। बेंजीन का गिवन अमाउंट है 22 ग्राम्स और ये 22 ग्राम और ये 122 ग्राम ने मिलकर सॉल्यूशन बनाया है। आपका सॉल्यूशन हो गया 122 जो कि ये है एंड 22 जो कि आपका बेंजीन है, यानी 144 हो गया। सो डिवाइडेड बाय 144 इंटू 100, तो ये 11 टाइम्स कट गया, ये 72 टाइम्स कट गया, ये 36 टाइम कट गया, ये 50 टाइम कट गया, ये 18 टाइम कट गया, ये 25 टाइम्स कट गया। तो 25 इंटू 11 अपॉन 18। अब आप इसका जो भी वैल्यू आ रही हो आप देख लो, तो आपको इससे इसका आंसर मिल जाएगा, है ना प्यारे बच्चों। तो मेरे ख्याल से बहुत ही ज्यादा आसान है ये तो हम लोगों के लिए करना, हम लोगों के लिए ये करना बहुत ज्यादा आसान है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आई होप आप लोग मास परसेंटेज से कर लेंगे। चलिए छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और हम इसी से कुछ मिलता जुलता दो और टर्मिनोलॉजीज देखेंगे। दैट इज एक volume percentage which is also called as, which is also known as V by V percentage, volume by volume percentage. यानी अब यहां पर केस क्या हो गया मेरे बच्चों, मेरे जैगुआर्स, यहां पर केस क्या हो गया, यहां पर तुमको दोनों चीजें एमएल में दे रखी है, फर्क ही नहीं पड़ता, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। मतलब यहां पर क्या इज द वॉल्यूम जो कि एमएल में या लीटर में दे रखा होगा of solute dissolves in the total volume of solution, dissolve in the total volume of solution, total volume of solution. चलिए इसका फॉर्मूला क्या बनाए, क्या फॉर्मूला बनाओगे रे? तो अगर आप लोगों को सॉल्यूट का वॉल्यूम परसेंटेज निकालना है तो आप लिखेंगे ऊपर volume of solute divided by total volume of the solution, total volume of the solution multiply by 100। और अगर आप लोगों को सॉल्वेंट का परसेंटेज निकालना है तो वो तो बहुत आसान हो जाएगा, आप 100 में से वॉल्यूम परसेंटेज सॉल्वेंट का माइनस कर दो, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। ये हमारा क्वेश्चन हो गया यहाँ पर खत्म, हमारा टॉपिक यहाँ पर हो गया खत्म, कोई इसके ऊपर क्वेश्चन वगैरह करने की जरूरत नहीं है।
ठीक है, चलेगा इस। तो अब इतना कंप्लीट करने के बाद हम लोग एक लास्ट टॉपिक और देख लेते हैं, that is mass by volume percentage. Actually बेटा ये वाली जो टर्मिनोलॉजी है ना, ये फार्मेसी वगैरह में, मेडिसिन वगैरह में वहां पर बहुत यूज होती है। अम, जो आपने देखा होगा मार्केट में अपने जो ईटेबल प्रोडक्ट्स वगैरह जो आते हैं वहां पर बहुत ज्यादा यूज होती है। तो actually mass by volume percentage का मतलब क्या होता है? It is the amount, it is the amount of solute present in the given volume of solution, given volume of solution. यानी आपके पास में यहां पर जो सॉल्यूशन है मेरे प्यारे बच्चों, जो आपके पास में सॉल्यूशन है वो वॉल्यूम में है, एमएल में है, लेकिन सॉल्यूट ग्राम्स में। जैसे फॉर एग्जांपल आपको ऐसा बोल दिया जाए कि हमारे पास में, अ, 5 ग्राम NaCl is dissolved in 100 ml solution। तो इस तरीके की टर्मिनोलॉजी फार्मेसी वर्ल्ड में बहुत यूज होती है। जो आपका सॉल्यूट होता है वो ग्राम्स में दिया हुआ होता है, और जो आपका सॉल्वेंट होता है, ओ सॉरी सॉल्यूशन होता है, सॉल्यूशन की वैल्यू आपको एमएल में दी हुई होती है। खैर इतना लोड मत लो, डेंसिटी का इस्तेमाल करके तुमने मोलारिटी मोलालिटी तो पढ़ी ली है, डेंसिटी का कॉन्सेप्ट पता ही, तो हम लोग क्या करते हैं, सॉल्यूशन की डेंसिटी ले लेते हैं, सॉल्यूशन को ग्राम्स में कन्वर्ट कर लेते हैं, ग्राम्स में कन्वर्ट करने के बाद सॉल्यूट की मात्रा हटा देते हैं तो हमको सॉल्वेंट की मात्रा मिल जाती है। सब बेवकूफी है, सिर्फ समझने का खेल है, सिर्फ और सिर्फ समझने का खेल है। क्या आप लोगों को इतना अच्छे तरीके से क्लियर हो गया? प्लीज इसको ध्यान से नोट कर लीजिए ताकि हम आगे बढ़ सकें। ठीक है, क्या मैं आगे बढ़ूं? चलिए ग्रेट। अब आता है हमारा नया टॉपिक, एक फ्रेश टॉपिक, एकदम शानदार टॉपिक जिसको पढ़ के आपके अंदर से आवाज आएगी आई मीन वाह वाह मोदी जी, आपने असली चैप्टर तो अब शुरू किया है, अभी तक तो आप पप्पू जी की बात कर रहे थे। <laughs> मतलब अभी तक हम लोग नॉर्मल बातें कर रहे थे, अब थोड़ी काम की बात शुरू होगी।
तो हे गाइस, अनअकैडमी से आ गया एक बहुत ऑसम अपडेट। अगर आप लोगों को अभी परचेज करना है सब्सक्रिप्शन तो गाइस अभी बहुत इंपॉर्टेंट टाइम चल रहा है। अगर आप अभी परचेज कर लेते हैं सब्सक्रिप्शन तो आप लोगों को बहुत कम प्राइस में मिल जाएगा, अदरवाइज रेट्स बढ़ने वाले हैं। तो guys use my code gravity, link in the description box, purchase your Unacademy subscription now guys.
तो काम की बात क्या होती है, आप हमें जल्दी जल्दी बताइए, हमारा टाइम ना वेस्ट कीजिए। तो solubility, नया टॉपिक। solubility का मतलब क्या होता है? Solubility is the amount of solute, solubility is the amount of solute is the maximum amount, solubility is the Maximum amount of solute that can be dissolved in a that can be dissolved in a specific amount of specific amount of solvent. एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट के अंदर आप मैक्सिमम कितनी मात्रा में सॉल्यूट मिला सकते हो। जैसे मान लो तुम्हारे पास में, मैंने बोला कि तुम्हारे पास में एक लीटर वाटर है, तो एक लीटर वाटर हमारे पास में स्पेसिफिक क्वांटिटी हो गई। किसकी स्पेसिफिक क्वांटिटी हो गई? हमारे सॉल्वेंट की। हमारे सॉल्वेंट की स्पेसिफिक क्वांटिटी कितनी है? एक लीटर। तो उस एक लीटर वाटर के अंदर आप मैक्सिमम कितना सॉल्यूट मिला सकते हो? पांच ग्राम नमक, दस ग्राम नमक, बीस ग्राम नमक, तीस ग्राम नमक, मैक्सिमम कितनी क्वांटिटी हो सकती है, वो कहलाती है solubility. क्या यहां तक आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? solubility की डेफिनेशन नोट करो, solubility की डेफिनेशन नोट करो, फिर हम solubility of solid in liquid की तरफ चलेंगे। चलिए, वैसे तो इसकी कोई खास इंपॉर्टेंस हमारे टॉपिक में होती नहीं है, बट हम फिर भी थोड़ा सा इसकी तरफ चलेंगे एंड थोड़ा सा इसको ऑब्जर्व करेंगे, क्योंकि कभी मान लो इस पर कोई नॉमिनल सा क्वेश्चन बन जाए तो हम उसके लिए प्रिपेयर्ड रहे। तो हेडिंग डालेंगे solubility. क्या मैं इसको दिख पा रहा हूं? हाँ, बहुत अच्छा दिख रहा है। Solubility of solid in liquid, solubility of solid in liquid. हम यहां पर सॉलिड के अंदर लिक्विड को नहीं, लिक्विड के अंदर सॉलिड को डिसॉल्व करना है। और तो क्या सब पढ़ा रहा है, आ हा हा, क्या तू नशे में है? नहीं, मैं नशे में नहीं हूं, मैं थोड़ा सा अलग हो जाता हूं। अलग मतलब समझ गए ना, हाँ, फीलिंग समझ जाओ। तो solubility of solid in liquid, यानी हम लोग लिक्विड के अंदर सॉलिड को सॉल्युबलाइज करना चाहते हैं। क्या आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आ गया? क्या इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई दिक्कत? ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों, solubility of solid in liquid का मतलब क्या है? वही, it is the maximum amount of solid solute, it is the maximum amount of, it is the maximum amount of solid solute, solid solute that can be, that can be dissolved in particular amount of, in a particular amount, in a particular amount of liquid solvent, आपके लिक्विड सॉल्वेंट के अंदर आप पर्टिकुलर, है ना, आपके लिक्विड सॉल्वेंट के अंदर आप पर्टिकुलर कितनी मात्रा में सॉलिड सॉल्यूट को डिसॉल्व कर सकते हो। अब यहां पर यूजुअली कुछ किताबों में 100 ग्राम सॉल्वेंट लिखा रहता है। अब आप बोलोगे सर लिक्विड चीज ग्राम में कैसे आ गई? यार बेटा डेंसिटी का कॉन्सेप्ट तो दुनिया में सबको आ गया है आजकल। Density is equal to mass upon volume. अगर मुझे कोई लिक्विड एमएल में भी दे रखा है, जैसे मान लो मुझे किसी ने बोल दिया कि भाई तेरे पास में तो 100 ग्राम वाटर है, लेकिन वाटर को तो लिक्विड फॉर्म में करना है, यानी एमएल में कन्वर्ट करना है, तो मैं जानता हूं वाटर की डेंसिटी 1 ग्राम पर एमएल होती है, तो density is equal to mass upon volume वाले फॉर्मूले से डेंसिटी 1 ग्राम पर एमएल, मास 100 ग्राम, वॉल्यूम पता नहीं, ग्राम ग्राम कट गया, तो volume is equal to 100 ML हो जाएगा। तो मेरे लिए कोई इसको कन्वर्ट करना कोई बड़ी बात नहीं है और अब मेरे लिए कोई रॉकेट साइंस भी नहीं है। तो डेफिनेशन को डेफिनेशन के तौर पर लिखेंगे ताकि तुम्हारे जो स्कूल के अंग्रेज टीचर हैं और जो बोर्ड एग्जाम में आजकल कुछ अंग्रेज लोग जो पूरी डेफिनेशन फॉलो करते हैं, तीन गुना लगान वसूल करेगा, अगर तुमने इंग्लिश में डेफिनेशन नहीं दिया तो मैं तुम्हारे चंपानेर गांव से तीन गुना लगान वसूल करेगा। तो उन लोगों का पेट भरने के लिए डेफिनेशन है। तुम लोगों को बस दिमाग में क्या रखना है कि भैया कितने ग्राम कितनी मात्रा में सॉल्यूट एक लिक्विड सॉल्वेंट में डिसॉल्व होगा पर्टिकुलर क्वांटिटी में, यानी सॉल्वेंट की एक क्वांटिटी पर्टिकुलर रहेगी, ना ज्यादा ना कम। मैंने बोला 100 ग्राम तो 100 ग्राम, तो 100 ग्राम लिक्विड सॉल्वेंट के अंदर मैक्सिमम मात्रा में आप कितना सॉल्यूट डिसॉल्व कर सकते हो, और जो सॉल्यूट सॉलिड होगा उसे solubility of solid in liquid कहेंगे। Now what are the factors, what are the factors, what are the factors which are affecting, what are the factors which are affecting the solubility of solid in liquid. Solid की लिक्विड में solubility को कौन-कौन से फैक्टर मेरे प्यारे बच्चों अफेक्ट करते हैं? पहला factor is the nature of solute and solvent. पहला factor is the nature of solute and solvent. Solute और सॉल्वेंट का नेचर, आपके सॉल्यूट और सॉल्वेंट का नेचर क्या होगा? गाइस chemistry पूरी की पूरी, ए, ये क्या हो गया? ओ, मेरी तो बैट लग गई थी, मुझे लगा कि सब मिट गया, मेरी फट गई थी। ओके, तो यहां पर हमारी chemistry वर्क करती है लाइक dissolves like वाले प्रिंसिपल पर। हमारी chemistry किस पर वर्क करती है? लाइक डिसॉल्व्स लाइक, जो जैसा है वो उसी के अंदर डिसॉल्व होगा। तो यहां पर मैं आपको एक बात बता दूं, मतलब कि आप लोगों को यहां पर एक बात बड़े अच्छे तरीके से याद करके रखनी है, दैट इज अगर आपके पास में एक पोलर सॉल्यूट है तो पोलर सॉल्यूट डिसॉल्व करेगा पोलर सॉल्वेंट के अंदर, और अगर आपके पास में एक नॉन पोलर सॉल्यूट है तो वो डिसॉल्व करेगा आप लोगों के नॉन पोलर सॉल्वेंट के अंदर। मतलब जो जैसा है वो उसके अंदर डिसॉल्व करेगा। इफ यू आर अ छपरी, I am अ छपरी, ये I am अ छपरी, तो इफ यू आर अ छपरी आपके दोस्त भी छपरी होंगे। And if you are a YouTuber तुम्हारे दोस्त भी यूट्यूबर होंगे। इफ यू आर अ टीचर तुम्हारे दोस्त भी टीचर होंगे। तो जो जैसा है वो वैसों के साथ डिसॉल्व होता है, यही chemistry का प्रिंसिपल है। क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चा लोगों को समझ में आई? यहां पर हम लोगों को basically polar solute and polar solvent से थोड़ा लेना देना है। क्या आप लोगों को मतलब पता है what do you mean by a polar substance? कोई सब्सटेंस पोलर है कैसे मालूम पड़ेगा? एक ऐसा सब्सटेंस, सब्सटेंस दैट हैव पॉजिटिव या मैं कहूं पार्शियल पॉजिटिव, यानी प्लस वन प्लस टू होगा, या पार्शियल पॉजिटिव यानी वन से थोड़ा छोटा है ना, जैसे कि आपने कोवेलेंट कंपाउंड्स के अंदर देखा होगा। तो पार्शियल पॉजिटिव या positive charge on one end, on one end, whereas negative और partial negative charge on another end, उसे बोला जाता है मेरे प्यारे बच्चों polar substance. Let's take an example. आपके पास में जितने भी सॉल्ट्स होते हैं, आपके पास में जितने भी सॉल्ट्स होते हैं वो सब पोलर की कैटेगरी में आएंगे। क्यों? क्योंकि सॉल्ट में एक एंड पर आपको कैटायन तो दूसरे एंड पर आपको एनायन दिखाई देता है। जैसे NaCl, KCl, MgCl2, CaCl2, ये सब आपके सॉल्ट हो जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा आपके कुछ covalent compound, polar covalent compound. Polar covalent compound कैसे पता लगाऊंगा सर मैं? जिसमें एक एटम बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, यानी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा और इलेक्ट्रो पॉजिटिव एटम इसके अंदर होगा। मतलब इसके अंदर अगर आपको दो अलग-अलग टाइप के एटम दिख रहे हैं और दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो, तो यहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पहचानने का तरीका भी मैं बता देता हूं। भाई दुनिया के टॉप तीन भिखारी एफ ओ एन, ये दुनिया के टॉप तीन भिखारी हैं, फ्लोरीन, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन। इसके अलावा अगर तुम लोगों को सल्फर दिख जाए, क्लोरीन दिख जाए, फास्फोरस दिख जाए, ब्रोमीन दिख जाए, आयोडीन दिख जाए, तो ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट की अगर मैं बात करूं तो आपके मैक्सिमम जितने भी मेटल्स होते हैं, आपका हाइड्रोजन, आपका कार्बन, ये सब आपके इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट्स की कैटेगरी में आ जाएंगे। तो यहां पर जैसे मैं इसका एक एग्जांपल बताऊं, जैसे वाटर। अब वाटर के अंदर क्या होता है भाई, वाटर के अंदर हमारा जो ऑक्सीजन होता है दैट इज यूनिवर्सल भिखारी, सेकेंड नंबर का इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। इसकी बॉन्डिंग हमने हाइड्रोजन के साथ कर दी, इसकी बॉन्डिंग हम लोगों ने हाइड्रोजन के साथ कर दी, हाइड्रोजन के साथ में ये कोवेलेंट बॉन्ड बना के रह रहा है। अब आप यहां पर क्या ऑब्जर्व करोगे कि हाइड्रोजन के इस इलेक्ट्रॉन को ऑक्सीजन अपनी ओर खींच रहा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब होता है अपने इलेक्ट्रॉन को तो अपने पास रखना, लेकिन सामने वाले के इलेक्ट्रॉन को खींच के अपनी ओर ले आना, पूरी तरीके से नहीं, पार्शियली। तो ये ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच के ला रहा है पार्शियली, इसलिए इस पर भी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज हो गया और इस पर भी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज हो गया। और ये ऑक्सीजन ने इसका पार्शियल इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींचा, इसका पार्शियल इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींचा, इसलिए पार्शियल डाई नेगेटिव चार्ज हो गया। तब आप यहां पर खुद ऑब्जर्व करो, आपके ऑक्सीजन पर आ गया partial negative charge on one end and आपके हाइड्रोजन पर आ गया partial positive charge on the another end. So ये कंपाउंड पोलर कंपाउंड की कैटेगरी में आएगा। तब आप लोगों को पोलर कंपाउंड्स का मतलब समझ में आ गया। अब ऐसा होता क्या है कि पोलर कंपाउंड पोलर सब्सटेंसेस को अपने अंदर डिसॉल्व करता है, या कोई आयोनिक सब्सटेंस वाटर में जाकर क्यों डिसॉल्व हो जाता है? तो यहां पर आप इस बात को समझिएगा, जैसे मान लो आपने क्या किया, NaCl लिया, तो Na पर पॉजिटिव चार्ज है, Cl पर नेगेटिव चार्ज है। ये आपने पानी के अंदर डुबो दिया, आपने तो क्या करा, पानी के अंदर डुबो मारा, तो अब क्या होने लगेगा, वाटर आएगा सीटी बजाता हुआ, ऐसा वाटर आएगा, आप देखते हो वाटर कुछ ऐसा ही होता है। ये देखो यहां नेगेटिव चार्ज, यहां पॉजिटिव चार्ज, समझ गए वाटर कैसा बनाया मैंने, है ना। ये गोला मतलब ऑक्सीजन और ये दो पॉजिटिव चार्ज मतलब हाइड्रोजन। ये तुम्हारा ऑक्सीजन और ये दो छोटे गोले तुम्हारे हाइड्रोजन। तो अब ये ऑक्सीजन बोलेगा ओहो ब्यूटी, तो अभी हमसे भी तो मिल लो, पॉजिटिव चार्ज को अपनी ओर खींचेगा। ये ऑक्सीजन बोलेगा ओहो ब्यूटी ब्यूटी ब्यूटी, थोड़ा हमसे भी तो मिल लो ब्यूटी, तो ये इसको पकड़ लेगा। सिमिलरली सामने से क्या होगा, सामने से भी वो आपका वाटर आएगा घूमता घूमता कहीं से, सामने से भी तुम्हारा जो वाटर है वो कहीं से घूमता घूमता आएगा, भाई पानी की तो कमी नहीं है। वो बोलेगा अरे negative charge, beauty beauty beauty, ये इसको अपनी ओर खींचने की कोशिश करेगा, जोरदार अट्रैक्शन लगाने की कोशिश करेगा, पूरी जान लगा देगा। अब ये पॉजिटिव चार्ज मिलकर इस नेगेटिव चार्ज को इधर खींचेंगे और ये नेगेटिवली चार्ज इस पॉजिटिव को अपनी ओर खींचेंगे, तो धीरे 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 NaCl के बीच का अट्रैक्शन ब्रेक होता जाएगा, धीरे धीरे NaCl के बीच का अट्रैक्शन ब्रेक होता जाएगा एंड अल्टीमेटली तुम्हारा जो सोडियम पॉजिटिव है इसको चारों तरफ से, इसको चारों तरफ से आपके वाटर मॉलिक्यूल इस तरीके से सराउंड कर लेंगे। सर डेफिनेटली सराउंड करेंगे, नेगेटिव को पॉजिटिव से बहुत प्यार रहता है, तो ये इस तरीके से इसको सराउंड कर लेंगे। सिमिलरली आपका जो Cl नेगेटिव है, Cl नेगेटिव को इस तरीके से पॉजिटिव अलाइन कर लेंगे, ये देखो इस तरीके से इसको पॉजिटिव अलाइन कर लेंगे, ये देखो इस तरीके से इसको पॉजिटिव अलाइन कर लेंगे, ये देखो इस तरीके से इसको पॉजिटिव अलाइन कर लेंगे। तो अब ये क्या हो गया, डिसॉल्व हो गया। तो आपने देखा किस तरीके से एक पोलर सॉल्वेंट ने पोलर कंपाउंड को अपने अंदर डिसॉल्व करा। गाइस यहां पर एक बात समझिएगा, यहां पर ये जो NaCl के बीच का बॉन्ड टूट रहा है, इस बॉन्ड को तोड़ने के लिए हम लोग प्रोवाइड करेंगे energy. So energy is provided, energy is provided and it is called as, and it is called as lattice enthalpy. Lattice enthalpy. जो बच्चों को लेटाइस एंथैल्पी नहीं पता, मेरे प्यारे बच्चों एक बात ध्यान से सुनना, लेटाइस एंथैल्पी क्यों बोली जाती है, क्योंकि ये जो तुम्हारा NaCl होता है, क्या ये मॉलिक्यूलर फॉर्म में होता है? नहीं, ये लेटाइस के फॉर्म में होता है, ये पिंजरे के फॉर्म में, जाले के फॉर्म में होता है। कैसे, ध्यान से समझो। क्या होता है जब हम नमक डालते हैं ना, तो Na positive Cl negative, Na positive Cl negative ऐसा नजर आता है।
Cl negative, Cl negative, Cl negative, Cl negative, Cl negative, Cl negative. ये टेक्निकली हमें इस तरीके से नजर आता है। जरा ध्यान से आप लोग देखना, जब मैं इसको जोड़ूंगा तो ये थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बन जाएगा। यहाँ हर जगह तुमको बीच बीच में, यहाँ हर जगह तुम लोगों को बीच बीच में Na positive, Na positive, Na positive, Na positive, Na positive, Na positive आपको ऐसा बीच बीच में दिखेगा। तो ये बन गया तुम्हारा लेटाइस। तो जब आप पानी डालोगे तो ये इसको अपने अंदर इस तरीके से डिसॉल्व करने की कोशिश करेगा। तो ये जब NaCl अलग होगा, जब ये NaCl अलग होगा, जब ये NaCl अलग होगा, जब ये NaCl अलग होगा, तो जब ये NaCl टूट टूट के अलग होंगे, जब ये एक दूसरे से टूट टूट के अलग होंगे, दूर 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 जाएंगे, तो इन्हें हमें एनर्जी देनी पड़ेगी। And that energy is called as lattice enthalpy. तो आपने लेटाइस एंथैल्पी दी। अब लेटाइस एंथैल्पी के बाद में केटायन और एनायन अलग हो गए। डेफिनेटली जब केटायन और एनायन अलग होंगे ये अनस्टेबल हो जाएंगे। केटायन और एनायन जुड़े ही क्यों थे? सोडियम ने अपना इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दिया क्यों था? स्टेबिलिटी के लिए, ताकि उनका ऑक्टेट पूरा हो जाए। सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को देकर अपना ऑक्टेट पूरा करता है, ये अपना ऑक्टेट पूरा करता है, इन पर चार्ज आ जाता है तो ये जुड़ जाते हैं। अब तुमने इनका चार्ज तोड़ दिया, अब तुमने इनकी स्टेबिलिटी ब्रेक कर दी, तो Na पॉजिटिव अनस्टेबल हो गया, Cl नेगेटिव अनस्टेबल हो गया। तो फिर जब इनको वाटर सराउंड करेगा तो ये वापस से स्टेबिलिटी रीगेन कर लेंगे। तो यहां पर जब आपके केटायन और एनायन को वाटर सराउंड कर लेगा तो अगेन ये स्टेबिलिटी गेन करेंगे। और अब यहां पर स्टेबिलिटी गेन करने के बाद ये रिलीज करेंगे hydration enthalpy, ये रिलीज करेंगे hydration enthalpy. और मैं एक बात बता दूं, जितनी ज्यादा hydration enthalpy रिलीज होगी उतना ज्यादा solubility होगी। जितना ज्यादा आपका केटायन और एनायन वाटर से सराउंड होने के बाद, जितना ज्यादा आपका केटायन और एनायन वाटर से सराउंड होने के बाद hydration enthalpy छोड़ेगा, जितनी ज्यादा एनर्जी छोड़ेगा, हम लोग सब chemistry में इस वर्ड को जानते हैं that energy is inversely proportional to stability. तो अगर आप लोगों की एनर्जी का बहुत ज्यादा लॉस हो रहा है, अगर आप बहुत सारी एनर्जी लूज कर रहे हो, मतलब आपकी एनर्जी डाउन हो रही है क्योंकि आप एनर्जी छोड़ रहे हो, और अगर आपकी एनर्जी डाउन हो रही है मतलब आपकी स्टेबिलिटी बढ़ रही है, आप ज्यादा स्टेबल हो रहे हो, स्टेबल हो रहे हो मतलब आप बहुत ज्यादा डिसॉल्व हो रहे हो, बहुत शानदार तरीके से डिसॉल्व हो रहे हो। तो इस तरीके से हम लोग इस चीज को पढ़ते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। In case you want to take the screenshot, मेरे प्यारे बच्चों प्लीज टेक द स्क्रीनशॉट ताकि हम लोग आगे बढ़ सकें, ताकि हम लोग आगे बढ़ सकें। चलो फटाफट नोट कर लो प्यारे बच्चों, नोट कर लो।
चले ना, second factor is the effect of temperature. Second factor is the effect of temperature. Now guys, solid की solubility एक लिक्विड सॉल्वेंट के अंदर टेम्परेचर पर कैसे डिपेंड करती है? देखो गाइस, सबसे पहला फैक्टर फॉर एंडोथर्मिक रिएक्शंस, ऐसी रिएक्शंस जो एंडोथर्मिक टाइप की हो। एंडोथर्मिक मतलब जब आप आपके सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिक्स करोगे, जब आप आपके सॉल्यूट और सॉल्वेंट को ऐड करोगे तो ये सराउंडिंग से हीट अब्सॉर्ब करेगा, ये सराउंडिंग से हीट अब्सॉर्ब करेगा और हीट अब्सॉर्ब करने के बाद आप लोगों को सॉल्यूशन बना कर देगा। हीट अब्सॉर्ब करके ये आप लोगों को सॉल्यूशन बना कर देगा। क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चा लोगों को समझ में आ रही है? हम्म, क्या ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? ये कौन कौन से सॉल्ट के केस में होगा? ये होगा KCl के केस में, KNO3 के केस में, NaCl के केस में, समझ रहे हो? ये इस तरीके के सॉल्ट्स के केस में होगा, जैसे KCl, KNO3, NaCl। हम और एक, आ, सॉल्ट का नाम लिख सकते हैं NaNO3, यस, NaNO3 के केस में ये होगा। एक्चुअली इसका सिंपल सा फंडा क्या है, तो इस केस के अंदर ऑन इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, तो in this case on increasing the temperature solubility increases. जब आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो solubility, ये इसको क्या बोलते हैं, solubility इंक्रीजेस। ऐसा क्यों? रिएक्शन एंडोथर्मिक है। बेटा le chatelier's principle बताया आप लोगों को, क्लास 11th में हमने इक्विलिब्रियम चैप्टर के अंदर पढ़ा था le chatelier's principle. Le chatelier's principle बोलता था मेरे प्यारे बच्चों, पहले नोट कर लो। हाँ, तो le chatelier's principle बोलता था कि अगर आपके पास में एक रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन है, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है और प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बन रहा है, रिएक्शन चल रही है और एक टाइम पीरियड के बाद में इक्विलिब्रियम में आ जाएगी। इक्विलिब्रियम में अगर रिएक्टेंट टूट के प्रोडक्ट बन रहा है तो प्रोडक्ट टूट के वापस से रिएक्टेंट बना रहा है। आपको लग रहा है रिएक्शन रुक गई है, रिएक्शन आगे नहीं बढ़ रही है, लेकिन रियलिटी में रिएक्शन चल रही है। रिएक्टेंट लगातार टूट के प्रोडक्ट बन रहे हैं, लेकिन प्रोडक्ट वापस से टूट के रिएक्टेंट बनना चालू हो रहे हैं, रिएक्टेंट जुड़ के प्रोडक्ट बन रहे हैं, प्रोडक्ट टूट के रिएक्टेंट बन रहे हैं। ये प्रोसेस लगातार चल रही है। लेकिन अब क्योंकि इक्विलिब्रियम आ गया है, एक पर्टिकुलर मोमेंट पर, एक पर्टिकुलर अमाउंट पर रिएक्टेंट रुक जाएगा, फर्दर रिएक्ट मतलब फर्दर उससे कम रिएक्टेंट की मात्रा नहीं होगी और प्रोडक्ट की एक जो स्पेसिफिक अमाउंट में मात्रा या स्पेसिफिक अमाउंट बनना था वो बन जाएगा, उससे ज्यादा नहीं बनेगा। हाँ, रिएक्टेंट अभी भी टूटेगा, टूटेगा या जुड़ेगा तो रिएक्टेंट की मात्रा कम होगी, प्रोडक्ट बनेगा तो प्रोडक्ट का अमाउंट बढ़ेगा, लेकिन इक्विलिब्रियम अचीव नहीं हो पाएगा फिर, तो फिर प्रोडक्ट वापस टूटेगा और रिएक्टेंट बनेगा ताकि वापस इक्विलिब्रियम में आ जाए। नाउ कई बार क्या होता है, हम लोग मान लो रिएक्शन इक्विलिब्रियम में आ गई, सब कुछ स्टेबल हो गया, मैंने रिएक्टेंट के अंदर बाहर से मार्केट से दुकान से लाके और रिएक्टेंट बढ़ा दिए, तो अब रिएक्टेंट की मात्रा इक्विलिब्रियम से ज्यादा हो गई, इक्विलिब्रियम पर जितना रिएक्टेंट का अमाउंट होना चाहिए था उससे ज्यादा हो गया, तो अब रिएक्टेंट क्या करेगा, जल्दी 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 रिएक्ट करना चालू करेगा ताकि रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में बढ़ जाए, ज्यादा ज्यादा प्रोडक्ट बन जाए, ताकि फिर रिएक्टेंट का अमाउंट कम हो, प्रोडक्ट का बन जाए, प्रोडक्ट का अमाउंट बढ़ जाए, फिर वो इक्विलिब्रियम स्टेट में आ जाए। मान लो अब मैंने मार्केट से प्रोडक्ट खरीद के ले आया और मैंने प्रोडक्ट बढ़ा दिया, तो अब इक्विलिब्रियम फिर डिस्टर्ब हो गया, अब प्रोडक्ट की मात्रा बढ़ गई, तो प्रोडक्ट जल्दी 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 टूट के रिएक्टेंट बनाएगा ताकि फिर इक्विलिब्रियम में आ जाए। That is called as Le Chatelier principle. यानी अगर आप रिएक्टेंट की मात्रा बढ़ा दोगे तो रिएक्टेंट रिएक्ट करके प्रोडक्ट बनाना चालू कर देगा, यानी रिएक्शन आगे की डायरेक्शन में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाना चालू कर देगी ताकि फिर इक्विलिब्रियम आ जाए। अगर आप प्रोडक्ट की मात्रा बढ़ा दोगे तो रिएक्टेंट बनाने के लिए प्रोडक्ट टूटना चालू हो जाएंगे, तो रिएक्टेंट बैकवर्ड डायरेक्शन में, यानी रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जाने लगेगी, और ये ऑटोमेटिक होगा, आप और मुझे कुछ नहीं करना है। That is called as Le Chatelier principle. तो according to Le Chatelier principle, so according to the Lee, यार मेरे को ना चैटेरियल की स्पेलिंग में बहुत डाउट होता है यार, चैटेलायर, चैटेलायर, पता नहीं मैंने सही लिखी है कि नहीं, मेरे को पता नहीं मैंने सही लिखी है, तुम देख लेना यार। ली चैटेरियल के माँ बाप ऐसा नाम रख देते हैं, अच्छा नाम रखना ना, ली चैटेरियल क्या होता है, चंपक चाचा नाम रख देते हैं, ले चंपक चाचा, हम आराम से स्पेलिंग लिख सकते थे, चंपक लाल गड़ा लिख देते, बागा रख देते, नट्टू काका रख देते, पोपट लाल रख, नहीं ली चाटर, सब इनके माँ बाप विमल खाते थे। मैं बता रहा हूं तुमको, मैं मेरी बात का भरोसा करो, इनके माँ बाप बोलो जुबा केसरी ही थे। क्या हुआ, इसके बाप के मुंह में विमल भरा हुआ होगा, इसकी मम्मी ने पूछा इसका नाम क्या रखें, पता नहीं मैंने सही लिखी है कि नहीं, मेरे को पता नहीं मैंने सही लिखी है, तुम देख लेना यार। ली चैटरियल के माँ बाप ऐसा नाम रख देते हैं, अच्छा नाम रखना ना। ली चैटरियल क्या होता है, चंपक चाचा नाम रख देते हैं, ले चंपक चाचा, हम आराम से स्पेलिंग लिख सकते थे, चंपक लाल गड़ा लिख देते, बागा रख देते, नट्टू काका रख देते, पोपट लाल रख, नहीं ली चाटर, सब इनके माँ बाप विमल खाते थे। मैं बता रहा हूं तुमको, मैं मेरी बात का भरोसा करो, इनके माँ बाप बोलो जुबा केसरी ही थे। क्या हुआ, इसके बाप के मुंह में विमल भरा हुआ होगा, इसकी मम्मी ने पूछा इसका नाम क्या रखें, थूके थूके इतने में उसकी मां दौड़ी, ली चैटेरियल, ली चैटेलियर, पता नहीं क्या चैटेलियर, जो भी उसने बोला होगा समझ के नाम रख दिया गया। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, तो ठीक है, हमको ली चैटेरियल से क्या करना है, तो according to le chatelier's principle, अगर आप यहां पर ऑब्जर्व कर रहे हैं कि रिएक्शन एंडोथर्मिक है, यानी सॉल्यूट और सॉल्वेंट हीट को अब्सॉर्ब कर रहे हैं, अगर आप हीट की मात्रा और बढ़ा दोगे तो रिएक्शन तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही जाएगी। याद करो अभी मैंने बोला रिएक्टेंट की मात्रा बढ़ा दोगे तो रिएक्टेंट की मात्रा बढ़ने से इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो गया, तो रिएक्टेंट अपनी मात्रा कम करने की कोशिश करेगा और प्रोडक्ट की मात्रा बढ़ाने की कोशिश करेगा ताकि फिर से वो इक्विलिब्रियम अचीव करे। तो यहां पर क्या हुआ, अभी रिएक्शन इक्विलिब्रियम में हीट अब्सॉर्ब करके सोल्यूशन बना रही, अब तुमने हीट बढ़ा दी, तुमने टेम्परेचर बढ़ा दिया, तो रिएक्टेंट साइड में हीट बढ़ने से रिएक्शन डिस्टर्ब हो गई, तो सॉल्यूट और सॉल्वेंट जल्दी जल्दी रिएक्ट करके सॉल्यूशन बनाने की कोशिश करेंगे ताकि सॉल्यूशन बनने के बाद में वो फिर अपने लेवल पर आ जाए। तो एंडोथर्मिक रिएक्शन के अंदर तो ये होगा, एंडोथर्मिक रिएक्शन के अंदर तो ये होगा। लेकिन हमारे पास में एक और चीज है फॉर एक्सोथर्मिक रिएक्शन। क्या ये कलर दिख रहा है? मैं एक मिनट लैपटॉप में देखूंगा और दिख रहा है। For exothermic reaction, for exothermic reaction, हम यहां पर अब किसकी बात कर रहे हैं? हम यहां पर एक्सोथर्मिक रिएक्शन की बात कर रहे हैं। अब एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है? एक्सोथर्मिक रिएक्शन के अंदर आपका सॉल्यूट आपके सॉल्वेंट के साथ रिएक्ट करके सॉल्यूशन बनाता है और एनवायरनमेंट में बहुत सारी हीट छोड़ देता है। यह है आपकी एक्सोथर्मिक रिएक्शन। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है मेरे प्यारे बच्चों? तो ऐसी कंडीशन में तो ऑलरेडी आपका सोल्यूशन हीट बाहर छोड़ना चाह रहा है, ये हीट बाहर फेंकना चाह रहा है, इसको और हीट नहीं चाहिए। तो अगर तुम ऐसे केस में टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो according to le chatelier's principle solubility decrease हो जाएगी। अकॉर्डिंग टू द ली चैटे, देखो फिर स्पेलिंग गलत लिख रहा था मैं, le chatelier's principle, according to le chatelier's principle. क्या ये बात समझ में आई मेरे प्यारे बच्चों? अगर आप इस केमिकल रिएक्शन का, इस प्रोसेस का टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो यहां तो हीट बाहर रिलीज होना चाह रही है। अब अगर तुमने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो रिएक्शन तो उल्टी घुस जाएगी, मतलब रिएक्शन यहां पर बैकवर्ड डायरेक्शन में चली जाएगी।
मतलब सोल्यूशन जो तुम्हारा बना है, अगर तुमने हीट बढ़ा दी तो सोल्यूशन में से सॉल्यूट और सॉल्वेंट अलग होने लगेंगे, तो solubility डिक्रीज नहीं हो जाएगी। तो प्रोडक्ट साइड हीट होने का मतलब है रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, और रिएक्शन एक्सोथर्मिक है मतलब रिएक्शन को एनर्जी पसंद नहीं है, एक्स्ट्रा हीट पसंद नहीं है, वो तो छोड़ना चाह रहा है। लेकिन अगर तुमने टेम्परेचर बढ़ा दिया इस पूरी प्रोसेस का, सॉल्यूशन का टेम्परेचर अगर तुमने बढ़ा दिया, तो हीट यहां पर बढ़ने का मतलब है रिएक्शन अब पीछे जाना शुरू कर देगी, ताकि यहां की चीज यहां बैलेंस कर दी जाए तो सॉल्यूट सॉल्वेंट बनने लगेंगे, तो solubility डिक्रीज हो जाएगी। जो टेम्परेचर का इफेक्ट आप लोगों को समझ में आया? क्या आप लोगों को टेम्परेचर का इफेक्ट समझ में आया? चलिए ग्रेट। तो टेम्परेचर का इफेक्ट हम लोगों ने सेकंड नंबर पर समझने के बाद अब हम लोग हमारे तीसरे इफेक्ट की तरफ चलेंगे। अच्छा, मैं एक बात बता दूं, ये आपको कहां कहां देखने को मिलेगा? भाई आप लोगों के मन में डेफिनेटली सवाल उठा होगा और कई बच्चों ने बोला होगा दबाओ रे अनसब्सक्राइब का बटन दबाओ। नहीं यार ऐसा मत करो, अनसब्सक्राइब का बटन मत दबाओ। मैं तुमको इसके एग्जाम्पल बता देता हूं कुछ कुछ सॉल्ट के। जैसे तुम्हारे पास में सेरियम सल्फेट होता है, एक ये सॉल्ट तुम्हारा सेरियम सल्फेट है ना, उसके बाद में तुम्हारा लिथियम कार्बोनेट, लिथियम कार्बोनेट, फिर तुम्हारा सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट, ये सब जो सॉल्ट होते हैं ना बेटा, ये टेम्परेचर बढ़ाने पर इनका solubility बढ़ने की जगह उल्टा क्या हो जाता है, घट जाता है। अब ये एक्सपेरिमेंटली देखा गया, अब तुम इसके पीछे क्यों खाई खो ऐसा मत करना। चलिए अब हम लोग हमारे थर्ड पॉइंट की तरफ चलते हैं, that is effect of pressure. अच्छा अभी और ये हमारे सर पर फोड़ना बाकी था, इफेक्ट ऑफ प्रेशर अभी आपको और पढ़ाना बाकी था। कुछ भी नहीं है यार, मेरे को बता दूं किसकी solubility देख रहे हो? सर सॉलिड की। हम सॉलिड की solubility देख रहे हैं लिक्विड के अंदर। क्या लिक्विड कंप्रेसिबल है? क्या सॉलिड कंप्रेसिबल है? नहीं। तो प्रेशर बढ़ाने पर कोई असर पड़ना है? तो technically solids are technically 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 solids are non compressible, technically solids are non compressible, therefore there is no significant, so technically there is no significant effect, there is no significant effect of significant effect on Solubility of solid in liquid. बोलो हाँ समझ में आया क्या? बोलो हाँ समझ में आया क्या? बोलो बोलो सब मिल बोलो समझ में आया क्या? क्या मेरे प्यारे बच्चों को ये समझ में आया? बहुत बढ़िया प्यारे बच्चों, बहुत बढ़िया। तो चलिए गाइस, आज हम लोग इस पॉइंट पर इतना समझने के बाद थोड़ा और आगे बढ़ते। तुमको क्या लगा लेक्चर खत्म हो गया? नहीं, अभी और पढ़ना है। चलिए अब हम लोग कुछ solutions के टाइप्स देख लेते हैं जो सॉलिड इन लिक्विड के टाइप होते हैं। आप लोगों ने कुछ नाम सुने होंगे जैसे सैचुरेटेड सॉल्यूशन। हम फटाफट से इनको देखेंगे, टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है। हम लोग यहां पर देखेंगे अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। हम लोग यहां पर एक और नाम देखेंगे, that is your super saturated, super saturated solution. हम लोग यहां पर इनकी बात करेंगे। गाइस सैचुरेटेड सॉल्यूशन और सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन के पहले मैं अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन की बात करता हूं। अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब होता है when, when more amount of solute can be, नहीं ऐसा बोलना चाहिए, when solution have more capacity, when solution have more capacity, more capacity left to dissolve solute in it. मतलब तुम्हारे टिफिन में करेले की सब्जी और रोटी निकली है। अच्छा सर, हमारे टिफिन में करेले की सब्जी और रोटी निकली है। अब करेले की सब्जी से कोई खाना खा पा रहा है क्या? नहीं, मतलब पेट में भूख तो है, साथ में तुम्हारा दोस्त पालक पनीर की सब्जी लाया है, चाउमीन लाया है, मंचूरियन लाया है, तो क्या करेंगे? हमारा टिफिन खा लेने के बाद भी पेट में जगह रहेगी, हम हमारा खाना पूरी तरीके से खाएंगे नहीं, करेला कौन खाता है। लेकिन जैसे देखो दोस्त की सब्जी देखेंगे, अरे पालक पनीर, तुरंत अपनी रोटी तोड़ेंगे, उसकी पालक पनीर में मिला के खा लेंगे। मतलब there is an extra capacity, हमारे पास में अभी खाना खाने की कैपेसिटी है। उसी तरह हमारे सोल्यूशन के अंदर, हमारा जो सॉल्यूशन है उसमें अभी और सॉल्यूट ऐड करने की कैपेसिटी, उसको बोलेंगे अनसैचुरेटेड। लेकिन सैचुरेटेड सॉल्यूशन के अंदर क्या होगा? When solution cannot, when solution cannot dissolve more solute in it. यानी अगर मान लो तुम्हारे टिफिन में ही मंचूरियन, नूडल्स, स्प्रिंग रोल्स, मोमोज निकल जाए, पेट भर के खा लोगे, गले गले तक खा लोगे, सूत लोगे, उसके बाद तुम्हारा दोस्त अगर समोसा लाया भी होगा या अगर तुम्हारा दोस्त रोटी सब्जी में पालक पनीर भी लाया होगा तो बोलोगे नहीं यार मेरा तो पेट भर गया, आ, गले गले तक आ गया। That is called as saturated solution. यानी सॉल्यूशन जिसके अंदर सॉल्यूट इतना ऐड है कि अगर अब तुमने उसमें एक दाना भी सॉल्यूट का डाला तो वो डिसॉल्व नहीं होगा। That is saturated solution. Now super saturated solution, तुम्हारी मम्मी ने तुमको करेले दिए हैं, तुम्हारे दोस्त का पालक पनीर खा लिया है तुमने, तुम्हारे दूसरे दोस्त के मोमोज और स्प्रिंग रोल भी खा लिए, लेकिन जब तुम घर के पास गए, तुमने देखा घर पे तो तुम्हारे युद्ध चल रहा है, आज मम्मी बहुत गुस्से में है, पिताजी को चप्पल ही चप्पल दे रही है, सास को भी आज तुम्हारे, तुम्हारे दादी जी और दादाजी को भी पानी पिला दिया है, आज तो मम्मी भयानक गुस्से में है, तुम्हारी फटी कि टिफिन में अगर करेले की सब्जी देखेगी और रोटी बची हुई देखेगी तो मेरे को भी जूते मारेगी। तो तुमने मम्मी के डर से घर पहुंचने के पहले ही बाहर गेट पे खड़े होके फटाफट रोटी में करेले की सब्जी लगा के मुंह में भरा और पानी पी के अब निकल गए, ताकि टिफिन खाली दिखे, ताकि अपन जूते खाने से बच जाए। यानी बाहर से जब तुम्हारे पिछवाड़े में आग लगती हुई नजर आई, यानी जब हमारी मम्मी को हमने गुस्सा करते हुए देखा, डर के मारे ही हमने हमारा खाना खा लिया, मतलब पेट तो फुल था, खाना तो हमने यहाँ तक खा रखा था, लेकिन अब क्या करो। जैसे वो, अ, वो वाली मूवी थी ना, रब ने बना दी जोड़ी, शाहरुख खान वाली, शाहरुख खान और अनुष्का शर्मा पहले गोलगप्पा चैलेंज कर लेते हैं, फिर शाहरुख खान जाके उसका पति वो मूछ वाला वापस शाहरुख खान बन के घर आता है, तो वो अनुष्का शर्मा उसके पति के लिए बिरयानी बना के रखती है। अब बेचारा वो तो वही है, दोनों शाहरुख खान सेम है। पहले वो राज बन के गोलगप्पे खा रहा था, फिर बेचारा क्या नाम रहता है उसमें, आई डोंट नो, जो भी उसका नाम रहता है, सुरिंदर सानी, सुरिंदर सानी बन के बेचारे को बिरयानी खानी पड़ती है। अब वहां पर प्यार आ गया था बीच में, अब प्यार के लिए तो खाना पड़ता है। क्या बोलती पब्लिक, ये छपरीज, ये जाने मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना। अब तुमको भी तुम्हारा बचपन का प्यार याद आ गया। ये शक्ल देखो अपनी, कैसे मुस्कुरा रहे हो, धीरे से ईयरफोन पहन लिए कई बच्चों ने तो, ताकि घर वाले ना सुन ले। तो तुम लोगों ने क्या करा, खाना खा लिया प्यार से या मार से। वहीं सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन के अंदर भी क्या होता है, that when under the influence of, when under the influence of extra temperature, usually extra temperature के केसेस में ये होता है, extra amount of, extra amount of solute is Dissolved in solution and such solution is called as super saturated solution. जैसे आपकी चाशनी, रसगुल्ले की चाशनी से ज्यादा गाढ़ी चाशनी हमें गुलाब जामुन की लगती है, क्योंकि गुलाब जामुन की चाशनी हम गर्म पानी के अंदर शक्कर डाल डाल के बनाते हैं तो वो सुपर सैचुरेटेड हो जाता है। लेकिन आप एक बात ध्यान रखना, जैसे मान लो यूजुअली ठंड में दीपावली पे गुलाब जामुन बने तो जब गर्म होते हैं तब बड़े टेस्टी लगते हैं, लेकिन जैसे गुलाब जामुन ठंडे हुए या हमारे घर वालों ने उसको फ्रिज में रख दिया तो आप जब उसे बाद में दो दिन बाद खाओगे तो आपको लगेगा कि यार गुलाब जामुन के साथ में तुम्हारे मुंह में शक्कर का भी टेस्ट आ रहा है, टेस्ट मतलब शक्कर का फील आ रहा है, शक्कर के दाने महसूस हो रहे हैं। तो शक्कर के दाने क्यों महसूस हो रहे हैं? क्योंकि जब तुम्हारे घर वालों ने दिवाली के समय गुलाब जामुन बनाए थे तब चाशनी गर्म थी, तो जब टेम्परेचर ज्यादा था चाशनी का, जब टेम्परेचर हाई था तब तो एक्स्ट्रा अमाउंट में सॉल्यूट यानी शक्कर डिसॉल्व हो गई, लेकिन जब तुमने उसको रेफ्रिजरेटर में रख दिया तो टेम्परेचर डाउन हो गया। अब जब सॉल्यूशन का टेम्परेचर डाउन हुआ तो जो तुमने एक्स्ट्रा शक्कर डाली थी वो सब रिक्रिस्टलाइज होकर उसका क्रिस्टल बनने लगे, रिक्रिस्टलाइज होकर रीअपियर होने लगी, तो गड़बड़ हो गई। तो इस तरीके से ये तीन सोल्यूशन होते हैं। अब गाइज हम लोग हमारे आज के लेक्चर को अब डेफिनेटली यहीं रोकेंगे, बहुत लंबा लेक्चर नहीं लेते हम लोग, जितना भी देर हो गई होगी ठीक है। अब हम लोग अगले लेक्चर में बात करेंगे solubility of gas in liquid की। अभी हम लोगों ने लिक्विड इन लिक्विड की बात करी, अब हम लोग बात करेंगे solubility of gas in liquid की, जिसमें मैं आप लोगों को हेनरी लॉ पढ़ाऊंगा। हेनरी लॉ के ऊपर मैं आप लोगों को ढेर सारे न्यूमेरिकल्स भी कराऊंगा। नो डाउट मैं न्यूमेरिकल्स अगली बार डिजिटल बोर्ड पर लिख के ही लाऊंगा। डिजिटल बोर्ड लिया है तो थोड़ा सा हम लोग मेहनत भी करें, बाकी तो पढ़ लिख लिख के पढ़ाना तो मैं व्हाइट बोर्ड पे पढ़ा लेता, इतना पैसा थोड़ी खर्च करता। मेरे भाई की दो किडनी बेची मैंने लेने के लिए, तो इतनी तो मेहनत करी। तो चलो, तो अगले लेक्चर में हेनरी लॉ, हेनरी लॉ के न्यूमेरिकल्स करेंगे। अगले लेक्चर में पूरा हेनरी लॉ शुरू से आखिरी में निपटा देंगे बिना टाइम वेस्ट करें। फिर राउल्ट्स लॉ की तरफ चलेंगे। राउल्ट्स लॉ कंप्लीट करने के बाद फिर हम लोग ideal non ideal solution, azeotropy देखेंगे, फिर कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज आ जाएंगी, फिर वेंट हॉफ फैक्टर आ जाएगा। मतलब आप मान के चलो अगला लेक्चर हमारा राउल्ट्स लॉ पे बनेगा, नहीं हेनरी लॉ पे बनेगा, फिर उसका अगला लेक्चर राउल्ट्स लॉ पे बनेगा, vapour pressure and Raoult's law, उस पर शायद दो लेक्चर लगेंगे। फिर उसके बाद में एक lecture ideal non ideal solution and azeotropy पर, फिर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी पर एटलीस्ट दो लेक्चर्स विथ न्यूमेरिकल्स क्योंकि हम करेंगे, और एक लेक्चर वेंट हॉफ फैक्टर पर। मतलब अभी भी आप मान के चलो छह से सात लेक्चर और आने बाकी हैं। मतलब सोल्यूशन चैप्टर तकरीबन तकरीबन आठ से नौ घंटे दस घंटे का अगर मैं विद क्वेश्चंस डिटेल में पढ़ाऊं तो, और एक बार यहां से पढ़ लिया फिर कहीं से पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ना स्कूल से, ना कोचिंग से, ना किसी पेड प्लेटफॉर्म से। बस एनसीईआरटी उठाकर क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, या कोई NEET और JEE की किताब से करना चाहता हो तो वहां से प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन आप लोगों के डेफिनेटली बनेंगे। तो see you in the next class, bye bye, take care, good night and don't forget to like, share and subscribe.